नमस्कार मैं हूँ अनील और आप देख रहें MMC News जनपत गाजीपुर में प्रेम परपंच के चलते आज एक यूवक की मार पीट कर हत्या कर दी गई मामला सदर कोत्वाली छेतर के बकराबाद गाउं का है पुलिस मामले की तब 38 में जूटी हुई है बताया जा रहा है कि बकराबाद गाउं के रहने वाले यूवक बाबुलाल का किसी यूथी रिप्रेम संबनता है जिस पर यूथी के परजनों को आपत्ती थी इस मामले में यूवक और यूथी पच्च के बीच कई बार भिबाद और मार पीट भी हो चुकी है आज यूवक लवलुहान हालत में गाउं के बाहर सड़क पर पड़ा मिला ग्रामिरों ने उसे अस्पताल पहुचाया जहां इलाज के दौरान उसकी मौत होई मृत्कों के परिजनों ने आरोप लगाया है कि यूथी के घरवालों ने मार पीट कर यूवक की हत्या कर दी वहीं प्रेम का द्वारा जहर खाका खुद किसी की कोशिश की भी ख़बर है फिलाल पुलिस मामले की तक्तिश में जूटी हुई है वहीं इस मामले पर गाउ के पुरुपरधान ने बताया कि एक दिन पुरुरात्री में प्रेमिका बाबुलल के घर आई हुथी जिसे बाद में परिजनों ने समझाब हुजा कर उसके परिजनों के हवाले कर दिया था जिसके बाद आज प्रेमिका ने जहर खा लिया था जिसके सुचना पाकर बाबुला उसके घर जा रहा था लेकिन राष्टे में ही उसे मारा पिटा गया और इसे इतनी कंभीर चोटे लगी कि उसकी इलाज के दोरा मौत हो गई क्या मामला था? लड़की सुम्हेट था है वो लड़की दस जारवऑ राज का अपने थाक से चलिये है इह हमरी घरे आए तो तो शुचार कर लेके तीर गारी पर बैठा के लेके चले गए भर को जो लड़का के जो लिखाल आया है है तो अपने घर पागा लेके गए दो चकात है फिर उसके बाद लड़के को कैसे मारा गए क्यों लड़का के जो लिखाल आया है तो नौ बजी की बीच में कौन लोग थे किसे प्यारोप लगा रहा है नहीं नहीं पता है किसी मार के चले गए कहें लिए मारे लोग वह लड़की कुमाठे नहीं नहीं पता है कौन लोग मारे थे नहीं आपने इसकी तरीर पुलिस को दी है यह संजे बीन का लड़की को नाम लिखाएं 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 गाजीपूर से अनिल कुमार की रिपोर्ट पूरे देश की स्तर पर यह चलाया जाए यह हमारी कोशिश है कि रक्त दान जिसक आ जाता है वंत तक दान के रूप में उस नेड़ी व्यक्ति तक पहुंच जाए झाल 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 झाल